अस्लाम उलैक uniform students students हमारा आज का topic है forgetting forgetting यनि भूल जाना भूल जाने से क्या मरात है अगर इसकी definition की बात की जाए है तो एक safes इसकी definition इसकी definition ये बन सकती है forgetting is the inability to retrieve previously stored information वो information जो हमने पहले से अपने mind में store कि वी है जो हमारी wemory का हिस्सा बन चुकी है उसको रिट्रीव करने में यानि जरूरत के वकत अपने माइंड से निकाल कर लाकर इस्तमाल करने में मसला पेशाना डिफिकल्टी पेशाना या इस काबिल नहों पाना कि बिल्कुल भी वो information माइंड में आ सके या मुसे at the time of need use का सके तो forgetting is the inability to retrieve previously stored information पहले से store की information को retrieve करने में नकामी को forgetting कहा जाता है forgetting कोई random process नहीं है यह systematic process है इसकी वकाइदा वजुहात होती है यह systematically होता है ऐसे नहीं कि बस by choice अपनी मर्जी से कोई चीज याद रह गई यह कोई भूल गई तो यह इतना random process नहीं बलके systematic process अगर common sense के तौर पर बात करें तो इसकी कई वजुहात हो सकती है कि जी हमने at the first place में data को अच्छे तरीके से organize नहीं किया उसके बारे में गौर नहीं किया सोचा नहीं समझा नहीं categorization proper नहीं की rehearsal में ज्यादा नहीं की इस तना कि हम कई theories इसके बारे में पेश कर सकते हैं common sense के तौर पर लेकिन हम इसको बकाइदा कुछ theories के under discuss करेंगे कि ये forgetting क्यों होती है क्या information हमारे mind में होती है है और हम उसको सिर्फ जरूरत के वकित वहां से निकाल कर लाने में मसला होता है या information सिरे सही माहिम से घाय भी हो जाती है मिट जाती है या कोई चीज उसके रस्ते में रुकावट बान रही है तो actually क्या मसला हो सकता है इसको explain करने के लिए इसकी कई theories पेश की गई है जिने हम causes of forgetting भी कहते हैं इनसे कुछ नों कुछ ये भी इशारा मिलता है कि actually memory हमारे system में store कैसी होती है क्योंकि अभी तक surely नहीं बताया जा सका कि memory actually किस form में हमारे माइंड के अंदर store होती है क्या वो कोई chemical form store होती है क्या वो कोई nerve cells में कोई changes आती है क्या उनके connections बनते हैं क्या कोई root बनता है क्या किसी खास जगह पर जाकर को तबदिली आती है तो इसको अभी तक यकीन से इसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता है लेकिन जो forgetting की theories है वो कहीं न कहीं इस बात को भी थोड़ा बहुत explain करती है कि memory मारे system में actually होती कैसे है ठीक है जी तो theories of forgetting इस तरह की कि बहुत सारी theories पेश की गई हैं मुफलिफ theories है किसी को भी हम comprehensive नहीं कह सकते है सभी अपनी जगा पर बड़ी authentic है सबका forgetting में अपना कुछ नो कुछ रोल है इनको में से जो ज्यादा important है उसी तरतीब से मैं इनको explain करता जाता हूँ सबसे famous जो theory है सबसे major इस सवाले से वह जो decay theory decay का मतलब वैसे है अगर common sense में इसका आम मतलब लिया जाए तो वह ता है गलना सड़ना किसी चीज़ का मिट जाना जाया हो जाना इस तरह का meaning है और इसकी essence में भी इसका meaning गही बनता है decay theory का decay theory stay refers to the loss of information due to the non-use or change in the nerve cells damage to the nerve cells and memory traces in the brain ठीक है जे brain के अंदर जब information को बहुत ज़्यादा देर तक use नहीं किया जाता उसकी तरह से या brain cells का damage हो जाना या memory जिस route से गुजर कर गई है उस route का मिट जाना या इस्तमाल ना होने की वज़ा से fade away हो जाना memory का हमारे mind से this theory assumes that when we learn a new material it actually creates a physical change in the brain either a chemical change or some connection of the nerve cells or a memory trace or a route in the brain इस theory का ये मानना है कि जब हम कोई नहीं information याद करते हैं तो brain के अंदर actually वो save होने के लिए कोई नहीं कोई physical change लाती है chemically कोई तबदीली आ जाती है, nerve cells में कोई तबदीली आती है या nerve cells के connection से कोई route बन जाता है, किसी नहीं किसी ऐसी form में तबदीली आती है और forgetting भी फिर naturally किस तरह होती है, कि जब उस information को हम बहुत लंबे अरसे ताकर इस्तमाल नहीं करते हूं तो उसकी वज़ा से जैसे कोई चीज आइस ता इस ता खुद बखुद भी मिट जाती है, कमजोर पड़ती जाती है तो it fades away, जो जो memory trace है, या memory root है, वो fade away हो जाता है, ठीक है या brain cells के अंदर किसी जगा पर वो save थी, वो brain cells जो उनसे है, कमजोर हो गए या damage होगी चोट लगने से, किसी तरीके से, तो वो brain cells जहां जाकर memory actually store होई थी, वो cell भी खतम हो गए cell खतम तो memory भी खतम, ठीक है जी, तो या फिर जो memory traces थे, जो roots थे, वो जो उनसे वो मांध पड़ गए, ठीक है जी, fade away तो इस तरह की वज़ा से अगर memory हम उसको अपने retrieve करने में नकाम होते हैं, तो इस theory को decay theory कहा जाता है जिसमें ये माना जाता है, कि information बकाइदा brain के अंदर कोई physical change लाती है, और वो change वहां से मिट जाना, खतम हो जाना, उसकी वज़ा से forgetting होती है and the information is lost forever, हमेशा के लिए जो information है, वो हमारे जहन से निकल गई है ठीक है जी, बहुत से psychologists का मानना है कि ऐसा कभी नहीं होता, information हमारे mind में किसी ने किसी form में होती है और खास तोरकर जो psycho analysis वाले हैं, वो तो कहते हैं कि हम कोई भी information हिपरोटिसम के जरीए जहन से निकाल कर ला सकते हैं, वो सिर्फ unconscious में चली जाती है लेकिन decay theory यह कहती है, कि information बकाइदा या कोई chemical change थी, या कोई memory root था, memory trace थी, या कोई nerve cells के अंदर किसी किसम की कोई change थी वो change मिट गई, वो root मिट गया, वो brain cells damage हो गए, लंबे रसे तक information ना इस्तमाल ना होने से भी तो इस तरह की वजुहात से जब memory हमारे, उसमें सिस्टम में ना रहे, हम उसे retrieve करने में काम्याब ना हो सकें, तो इसे decay theory कहा जाता है तूसरी जो famous theory है, that is interference theory, interference का मतलब होता है, मुदाखलत करना, it means when an information blocks the way of another information, blocks or replaces दूसरी information के रस्ता या ब्लॉक कर देती है, या उसकी जगह को replace कर जाती है, तो उसके वज़ासे, जो एक information है, दूसरी information के वज़ासे, एक information उसके retrieval में मुश्किल आती है, तो आम तोर पर जैसे हम कभी कोई चीज याद करें, उसके बाद दूसरी चीज याद करें, तो गातार हमें, जो material पड़ाया जाता है, तो उसमें replacement आ जाती है, पहले जो मने चीज पढ़ी तो उसके जगह पर नए material आ गया, पराने वाला बूलता जाता है, ठीक है, तो इसको basically दो types में डिवाइड के रहता है, proactive interference and retroactive interference, proactive interference का मतलब है, when the previously learned information blocks or replaces the way of the newer information and prevents its retrieval. जब एक पहले वाली पुरानी information, वो रस्ता रोके बाद में याद की जानी वाली यह नई information जो हमार पास आई है, उसका रस्ता रोके और उसका retrieval को मुश्किल बना दे, तो इसे proactive interference काते हैं, मिसाल के तोर पर आपने एक काम करना पहले सीख लिया हुआ है, जैसे एक learning की type है, negative transfer of learning, जिसमें एक जो हमने काम सीख लिया है, वो दूसरे काम के रस्ते में record बनता है, मिसाल पर पाकिस्तानी ड्राइवर्स जो है, वो left hand पे, sorry, right hand वाला जो steering है, उसको use करते हैं, दूसरे मुलकों में left hand side पे होता है steering, तो जो जो जिसने एक दफा practice कार ली, left hand वाले steering की, या right hand वाले की, तो बाद में जब उसको side change करनी पड़ेगी, तूसरे side के steering वाली गाड़ी चलानी पड़ेगी, जैसे के ज्यातर दुनिया में है, सिर्फ ये पाकिस्तान और एका दो और मुलक होंगे, जिनमें एक तो इस side के steering वाली गाड़ी है, और drive भी जो उनसा है, इस हाथ पर किया जाता है, राइट हैंड पर drive किया जाता है, ज्यातर मुलक होंगे जोनसा है, मतलब इसके opposite है situation, steering भी दूसरे side पर, driving के side भी दूसरी है, तो जब एक side पर आप सीख लेते हैं, तो जब आपको दूसरी side साइड वाली steering वाली गाड़ी दी जाएगी, तो आप उसमें मसला पेश आएगा, तापकि previous learning, नई learning के रस्ते में रुकावट बनेगी, previous memory, newer memory के रस्ते में, previous information, newer या latter information के रस्ते में रुकावट बनती हो, तो इसे proactive interference कहते है, proactive, pro means पहले वाली active, active हो गई है, पहले वाली active होकर रस्तार होक रही है, बाद वाली का, और दूसरी type ह जी, retroactive interference, यह तो आम हमारी observation में रहता है, retroactive का मतलबता है, retro means बाद वाली, latter, newer, when the latter information blocks the way of the previous or earlier information, पुरानी information का रस्तार होके, बाद वाली है, नई information, ठीक है जी, retro means बाद वाली, या latter, ठीक है जी, when the latter information blocks or replaces the way of the earlier information, and prevents its recall, it is called retroactive interference, कुछ देर पहले एक मवाद याद किया था, फिर थोड़े देर बाद दूसरा मवाद याद किया था, तो नए के वज़े से पुराना जो उनसा है, उसको replace कर दे गई है, पुराने के रस्ते में रुकावट बनेगा नया मवाद, जो बाद में होने किया, वो पुरान बाद आप से पिछले लेक्चर के बारे में पुछा जाए, तो उतना अच्छा याद नहीं होगा, क्योंकि बाद बन लेक्चर की चीज़ें उस पर हावी हो जाएंगी, असर डाल देंगी, और रस्ता रोकेंगी पुराने वाले लेक्चर के रहे, जो information थी उसका, ठीक है जी, तो इसे हम कहते हैं, retroactive interference, तो दूसरी major theory जो forgetting की है, वो interference की theory है, कि एक information, दूसरी information को यह block कर देती है, यह replace कर लेती है, और उसकी recall को prevent करती है, रोक देती है, ठीक है जी, उसके retrieval को, तीसरी जो major theory है, उसे हम motivational theory कहते है, motivational theory, Sigmund Freud ने पेश की थी, motivational theory refers to the conscious repression of information into unconscious, ठीक है जी, sorry, conscious repression ही मैं कहूंगा, बलके, unconsciously हम information को repress कर देती है, unconscious के अंदर भैग देती है, ठीक है जी, it is called the repression theory of forgetting, repression means के, when we, when we repress, यहनि दबा देना, repress means दबा देना, when we repress the unpleasant, painful, shameful, sinful events of our life into the unconscious, so that we can adapt to the social life properly, ठीक है जी, हम अपनी social life में अच्छे तरीके से adapt कर सकें, इस वज़ा से जो sinful, painful, unpleasant किसम के वाकियात होते हैं, हम उन्हें unconscious के अंदर धकेल देते हैं, दबा देते हैं, ठीक है जी, मिसाल के तोर पर आपका जिन्दगी में जब कभी कोई नुकसान हुआ था, कोई चीज गुम होई थी, कोई death हो गई, खुदाना खास्ता, तो आपको at that point, जितने के तकलीफ और जो feelings थीं, जो ऐसासात थे, या आपने कोई गलती की थी, या खुदाना खास्ता कोई गुना क गिया था, तो उस वक्त जो आपके अंदर guilt की feeling थी, या नुकसान की जो आपके अंदर feelings होती है, अगर वो अब इस वक्त भी उतनी ही fresh हो, जितनी के वो उस वक्त थी, उन सारी details के साथ, तो social life हमारी जन्सी बहुत बुरे तरी किसे disturb होगी, आइस्ता इस्ता जैसे कहते हैं, वक्त एक बहुत बड़ा मरहम है, तो वक्त गुजरने के साथ साथ, जितनी मर्जी बड़ी तकलीफ हो, एवन हमारे करीब तरीन लोगों की death तक जन्सी है, उसकी तकलीफ भी मांद पड़ जाती है, हमें भूल जाता है, उसकी सारी details, कि हमें इस से जिल्दगी में क्या क्या चलाद फेस करने पड़ेंगे, और ये उस वक्त जितना शिदत से फील हो रहता है, जितना दुख, तकलीफ और वो आंसू और सब कुछ होता है, वो throughout ऐसे नहीं चलता, आइस्दा, इस्दा, इस्दा, सब कुछ मांद पड़ता जाता है, और वो वाक्या कहीं, unconscious में दखियल बात, वो सब कुछ हमें, as it is, याद नहीं आएगा, नुक्सान की वक्त जो फीलिंग्स एक्चल तब थी, एक साल के बाद, सेम ऐसे फीलिंग्स कभी भी नहीं आ सकते हैं, तो इसे हम कहते हैं, motivational theory of repression, और motivational theory of forgetting, ठीक है, या repression theory of forgetting, जब हम repress कर देते हैं, unwanted या unpleasant, sinful, या shameful information को unconscious में धकेल देते हैं, ठीक है जी, और ऐसा life में automatic चलता ही रहता है, ठीक है जी, और fourth number पे है जी, इसकी एक और एक छोटी सी theory, जिसे हम neurochemical theory कहते हैं, neurochemical theory का मतलब है कि body के अंदर neurochemical changes आती है, body के अंदर lactic acid produce होता है, जिसकी वज़ेसे fatigue होती है, और fatigue के वज़ेसे memory का सारा process disturb होता है, इसलिए कहते हैं कि थोड़े काम के अंदर वक्फे ले लेने चाहिए, अगर आप continuous कोई भी काम करेंगे, तो blood के अंदर आपके muscles में lactic acid produce होगा, जो fatigue पैदा करेगा, fatigue पैदा करेगा तो वो muscles जितनी accurate attention के वक्त हमें जरूर तो होती है, कि बड़े हम attentive होकर किसी साथ नहीं दे रही होती है, और जब वो नहीं साथ देगी, हमारी eyes के muscles, हमारी neck के muscles, हमारी even nerves, जो उनसी काम कर रही है, उन पर भी pressure होता है, हमारे brain पर pressure होता है, तो वो अगर continuous रहेगा, तो obviously उसकी performance उनसी है, वो कमसोर होती जाएगे, इस वज़ा से कहते हैं कि जो जब fatigue प process disturb होता है, memory का process disturb होगा, तो obviously retrieval जो उनसा है, वो मुमकिन नहीं होगा, या उसमें पलिशानी होगी, difficulty आएगी, और forgetting cause होगी, यानि भूलने का मल से पैदा हो जाएगा, और last page, q-based forgetting, q-dependent forgetting, q-dependent forgetting का मतलब होता है, हमने अकसर चीजों को याद करने के लिए कुछ cues बना ली ह है, एक paragraph पूरा हमें, शायद उसकी heading याद आ जाए, तो heading के अंदर का सारा material भी याद आ जाए, हमने एक question है, उसकी 15 heading याद की है, 15 मेंसे heading ही 12 याद आ रही है, तो बाकी 3 heading के अंदर भी अच्छा खासा material था, लेकिन हमें heading याद नहीं, तो maybe उस सारा material भी साथ उसकी heading के हैं कि जो मेन हमने चाबी रखी थी, जो मेन इशारा रखा था, जो मेन क्यूं रखा था, वो क्यूं ही बूल गया है, आम तरपर अपने लेक्चर के दरान, एक ना, प्री प्रीवियस classes में भी, एक मैं जोक शेयर करता हूं, एक light सा जोक ऐसा वाले से, के Q dependent forgetting उसे थोड़ी स भी जाती है, एक बंदा, उसको अरुजणना भो बहुत लेट सोता है, तो एक दिन वो इरादा करता है, के मैंने ना, आज बहुत टाइम सा जाना, तो अकसर वो ये बात लादा करके भून जाता है, तो चल्धी सोना ताइम सा जाना, और उसकी निशाननी के तोर पर अपनी हाथ पर एक पट्टी बांध लेता है कि इस पट्टी का मतलब है कि जब मैं ये पट्टी देखूंगा तो मैं समझूँगा कि आज मैंने ये निशानी रखी थी जल्दी सोने की और मैं इसकी वज़ा से ये मुझे याद आजाएगा कि यार रजाना की मुट्रटी चोड़ के ना आज जल्दी सोने तो रात पाड़ जाती है तो उसे याद आजाता है सुबा पांच बजे उसे याद आजाता है पहले तो वो देख रहा था पट्टी को ये पट्टी इसका क्या मतलब है सुबा पांच बजे याद आता है कि आज मैं जल्दी सोना है सारे रात इस बात को सोचने में वो लगा देता है तो उसमें बेसिकली वो मेन क्यू जिससे अगली बात याद रहनी थी वो क्यों ही भूल गया तो इसे हम कहते हैं Q-Dependent Forgetting next insha Allah कोई और chapter स्टार्ट करेंगे फिल हाल के इतना ही okay students thank you